सो गाइस स्वागत है आपका फिर से हमारे यूट्यूब चैनल digital door में। तो गाइस ये हमारे WordPress सीरीज़ का पार्ट नंबर एट है, जिसका टॉपिक है how to set up a home page. तो जैसे कि मैंने आपको पिछले पार्ट में बताया था कि आप किस तरीके से एक अपने ब्लॉग के लिए एक सेपरेट पेज बना सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप अपना होम पेज किस तरीके से सेट कर सकते हैं। यानी कि जैसे कि सपोज़ कोई भी यूज़र आपकी वेबसाइट पर विज़िट कर रहा है, तो अभी क्या है कि जैसे कि मैंने आपको बताया था पिछले वीडियो में कि हमारी जो बाय डिफ़ॉल्ट सेट रहता है वो योर लेटेस्ट पोस्ट पर हमारी सेटिंग से, सेव रहती है। मतलब कि जब भी कोई यूज़र हमारी वेबसाइट पर विज़िट करेगा, ठीक है, तो उसे बाय डिफ़ॉल्ट ही हमारी जो लेटेस्ट पोस्ट होंगी वेबसाइट की वो सारी शो होंगी, ठीक है। बट आप चाहते हो कि जब भी कोई यूज़र मेरी वेबसाइट पर विज़िट करे तो उसे मेरी लेटेस्ट पोस्ट शो ना हो, उसे कोई ऐसा पेज शो हो जो मैं उसे दिखाना चाहता हूँ, ठीक है। तो अगर आप कोई एक अच्छा सा पेज क्रिएट करना चाहते हैं, ठीक है, अपने होम पेज के लिए, तो आप वो क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है, कैसे भी, कि जो भी चीज़ आप दिखाना चाहते हैं, चाहे वो आप अपना अबाउट अस पेज दिखाना चाहते हो, ठीक है, या फिर कोई आप अपनी एक सिंगल पोस्ट ही शो करना चाहते हो, ठीक है, तो वो आप सेट कर सकते हैं। तो देखिए वो आप कैसे चेंज करेंगे अपने होम पेज की सेटिंग को, कि आप कौन सा पेज डिस्प्ले कराना चाहते हैं होम पेज, अपने होम पेज पे, वो कैसे करेंगे आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो देखिए सबसे पहले आप अपनी वेबसाइट के बैक एंड के डैशबोर्ड पर आ जाइएगा, ठीक है। डैशबोर्ड पर आने के बाद बैक एंड के आपको यहाँ पर सेटिंग्स वाले सेक्शन में, ठीक है, रीडिंग वाले सेक्शन में आना है। तो मैं पहले से आ चुका हूँ यहाँ पर, ठीक है। जैसे ही आप यहाँ पर आ जाएंगे, फिर देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पर ये by default your latest post पर सिलेक्ट है, ठीक है। आपको क्या करना है, आपको आ स्टैटिक पेज वाले रेडियो बटन पर क्लिक करना है। फिर होम पेज वाले सेक्शन पे जो भी आपने पेजेस बना रखे होंगे ना, वो आपको शो होंगे। तो जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये मैंने एक ब्लॉग का पेज बनाया था, जैसे आपको आपने मेरा पिछला पार्ट देखा होगा, ठीक है। तो ये ब्लॉग पेज वो है, होम पेज ये बाय डिफ़ॉल्ट क्रिएट रहता है, ठीक है। और ये जो सैम्पल पेज है ये भी WordPress खुद ही क्रिएट कर लेता है, ठीक है। तो ये तीन पेजेस मेरे अभी तक पब्लिश हैं, तो वही तीन पेज यहाँ शो हो रहे हैं। तो जैसे कि सपोज़ मैं कोई ये सैम्पल पेज ले लेता हूँ, ठीक है, और एक बार मैं इसको सेव चेंजेस वाले बटन पर क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। तो देखिए अभी मैं अपनी वेबसाइट के होम पेज पर हूँ, ठीक है, फ्रंट एंड पर। तो जैसे ही मैं इसको रिफ़्रेश करूँगा तो आप देखेंगे कि जो मेरा सैम्पल पेज था वही क्या हो गया, मेरा फ्रंट पेज बन गया। मतलब कोई भी यूज़र मेरी वेबसाइट पर फर्स्ट टाइम विजिट करेगा तो उसे लेट मेरी वेबसाइट की लेटेस्ट पोस्ट शो नहीं होंगी, उसको ये सैम्पल पेज शो होगा, ठीक है। तो ऐसी अगर आप कोई भी और पेजेस बनाना चाहते हैं, ठीक है, अपनी वेबसाइट के लिए, होम पेज के लिए, तो आप वो क्रिएट कर सकते हैं। और जैसे मैंने आपको बताया रीडिंग्स वाले सेक्शन में जा कर के, ठीक है, आज स्टैटिक पेज आपको लेना है और यहाँ पर ड्रॉप डाउन में जो भी पेज आपने क्रिएट किया है उसको आप सिलेक्ट करके सेव चेंजेस वाले बटन पर क्लिक कर लीजिएगा, ठीक है। तो जो आपके जो भी आप पेज, जो आपका वो पेज होगा वो बाय डिफ़ॉल्ट आपका होम पेज बन जाएगा, ठीक है। अब जैसे कि सपोज़ मैं ब्लॉग ले लूँगा तो जो मेरा होम पेज होगा बाय डिफ़ॉल्ट वो ब्लॉग ब्लॉग बन जाएगा, ठीक है, ब्लॉग पेज। तो जैसे ही मैं इसको रिफ़्रेश करूँगा तो जो मेरा ब्लॉग पेज होगा वो यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है, बस ये है। तो इस तरीके से गाइज आप अपने क्या कर सकते हैं, पेजेस को क्रिएट कर, मतलब जो भी आप अपना पेज होम पेज के लिए सेट करना चाहते हैं वो आप इस सेटिंग के थ्रू कर सकते हैं। सो गाइज आज के इस पार्ट में बस इतना ही, मिलते हैं आप अपने नेक्स्ट पार्ट में।